हेलो दोस्तों नमस्कार आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ महराष्ट के अकोला जिला के बारे में जिसे काटन सीटी भी कहा जाता है जो अपने नहरो पार और उकिला के लिए उरे विस्वभर में परसिद्ध है यह जिला महराष्ट के जिलों में एक जिला है महराष्ट के उत्री चेत के अंतरगत आता है यह जिला महराष्ट के उत्तर की तरफ अंदर की तरफ है अकोला बीच दस्मलों तीस उत्तर दस्मलों दस पूर्व के बीच इस्थिद है अकोला की समंदतल से उचाई 287 मीटर अकोला महराष्ट के राजधानी मुंबई से 571 किलो मीटर उत्तर पूर्व की तरफ मुंबई कुलकाता मार्ग पर है और भारत की राजधानी दिल्ली से 1271 किलो मीटर दचिर पस्चिम की तरफ राष्टी राजमार्ग 48 पर है और यह जिला अपने प्रणोसी जिलों के साथ अपनी सीमा साजा करता है इस जिले में उत्तरपुरो में अमरावती जिला, दश्चिर में वसीम जिला, तता पस्चिर में बुलडाला जिला इस्तित है दोस्तों अगर आप महराष्ट में गुमने का मन बनाते हैं तो नमबर वन में आपका अकोला जिला होना चाहिए क्योंकि दोस्तों इस जिला में शेवगाओं मंदिर शाहनूर किला और अकोला किला नहरू पार्क तता राज-राजश्वर मंदिर भे इस्तित है और दोस्तों महराष्ट के उबरते जिलो में से अकोला जिला एक है यहाँ पर आप कई पराचीन और परटलों के साथ-साथ मंदिरों और नदियों के शेयर कर सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं लेकिन इससे पहले इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर ले तो कर देजिए भाई वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब और वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तो हम बात परते हैं अकोला जिला के छेतर फल के बारे में यह जिला 344,31 वर्ग किलो मीटर है और 2011 की जनगरना की अनुसार अकोला की जनसंक्या लगभग 18,88,617 है और जनसंक्या घनत्व 321 वेक्तिव परतीव वर्ग किलो मीटर है और अकोला की साचरता 27,55 है महिला पूरुष अनुपात यहां पर 938 है जिले की जनसंक्या विकासदर 201-211 के बीच 1160 रही है और यहीं अगर धर्मे के अनुसार से बात करें तो 101,7% हिंदू 19,7% मुसल्मान के अनुसार अनुस्रित है और यहां का जनसंक्या घनत्व 321 है दोस्तो अकोला जिले की पहचानी होती है यहां की पवित्र नदियों और मंदिरों और सडकों और बरेटन अस्थलों की वज़े से दोस्तो अभी हम एक नजर डालते हैं अकोला जिले की इतियास पर इस जिले का इतियास अती पराचीन है क्योंकि इस जिले का वरणन महावारत में भी आया है उस समय ये पूरा भुभाग विधर्ब राजे के अंतरगत आता था 272 से 231 पूर्व तक यहां पर समराट अशोक का शासनकाल रहा तथा बाद में यहां पर साथवाहन शासकों ने कबजा कर लिया था यहां पर ही 28 नमवंबर 1803 इस वी कोदित्री एंगलो मराठा युद्ध हुआ था दोस्तों अभी हम बात करते हैं को अकोला की परेटक अस्थलों के बारे में नमबर एक अकोला किला है जिसे अउरंग जेब ने बनवाय था किलो को असदगर के नाम से भी जाना जाता है और अकोला की परसीद परेटल अस्थलों में से एक है बालापुर किला अकोला जीले में देखने के लिए एक और जगह है क्योंकि ये एक किला है जिसका निर्माड समराड औरंगजेब के बेटे आदम शाह द्वारा किया गया था और 1757 में नवाब इसमाईल खान द्वारा पूरा किया गया था हलांकि ये किला अब जरजर अवास्थल में है किले के अंदर तीन कुएं और एक मस्जिद है किले का एक हिस्सा अब कुछ सरकारी कर्यालो द्वारा उपियोग किया जाता है अकोला की आंगन तुक शहर और उसके आसपास के कुछ मंदिरों में जाने का विकल्प भी चुन सकते है अकोला किले के अंदर राज राजश्वर मंदीर और शिव मंदीर पसंदीदा परेटन अस्थल है नर्नाला किला महराष्ट के अकोलों में घुमने के लिए एक और जगह है सत्थपुड़ा में पहाड़ियों और घने जंगलों से घिरा हुआ है नल्नारा वन्यजीव अभयारण जो वास्तों में नर्नाला किले के चारों और घना जंगल है एक और परेटक आकरशक है और महराष्ट के सबसे परशिद वन्यजीत अभियारडों में से एक है देखने लायक बात ये है कि किले इसे घिरा घना जंगल जिसमें अनगनित जंगली जानवर भी शामिल है नर्नाला किले तक पहुँचना एक अच्छा विकल्प है क्योंकि यात्रा जाफराबाद किले की यात्रा भी कर सकते हैं जो अकोला छेत्र में एक नजदी की परेटर अस्थल है नर्नाला किला पूरी तरह से घने जंगल से अच्छादित है इसलिए आगन्तुक अकोला छेत्र के करीब स्थीत नर्नाला वन्यजीव अब या रड़े में वन्यजीव का अन्रंद ले सकते हैं नर्नाला का जंगल अपनी हरियाली के लिए विश्य परसिद है और पराचिन किला इसी यात्रियों के लिए एक और अधिक विश्य सस्थान बनाता है पार्क को 2 मई 1997 को आगन्तुको के लिए अवास और सफारी के विएस्था के लिए घोसित किया गया था नमबर दो संस्तंगजानन महराज संस्तन अकोला अकोला की लोग धार्मिक है इसलिए शहर में एक ऐसे पवित्रस्थान है जहां से यात्रियों पहुँच सकते हैं भगवान शिव को समर्प्रतित राज-राजिश्वर तिर्त शहर का पहला पवित्रस्थान है शरावर मास्क में लोग भारी मात्रा में मंदिर पहुचते हैं सो मौर को मंदिर जाना बहतर होता है क्योंकि बड़ी संख्या में अनुयाई भगवान शियों की पूजा करने के लिए मंदिर पहुचते हैं संदगजानन महराजा टरस्ट गया संसतान आगन तुको के लिए शिर्ष अस्थान है इस टरस्ट में विशाल मंदिर है हालांकि यातियों को मंदिर तक पहुचने के लिए विधर्ब छेतर में जाना पड़ता है लोग टरस्ट को विधर्ब छेतर के पंडरपूर के रूप मे बहँ पाचानते हैं । नंबर 3, नहरूफार्क कोला, यह उन लोगों के liए जो ऐसी जगहों की तलाश कर रहे हैं, जहाँ आप भरफूर मनोरंजन और मनोरंजन कर सकते हैं, तो आप नहरूफार्क में विकनिक यूजना बना सकते हैं, यह है एक मनोरंजन और वाटर पार्क होने के लिए लोग प्रिय है हाला कि ही में जो हाल ही में जो जोड़े गए आकरशडों में संगीत में फवारा लेजर शो आदी शामिल है भारत का पहला 3D तारा मंडल अस्थाफित करने के बाद यह शहर का गवरो बन गया पार्क में लगवा 350 सीटों का टाइब जरूर करें